तो दोस्तों, अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं कि छप्पन करोड़ जो भारतीय लोग हैं वो Internet का इस्तेमाल कर रहे हैं आज की डेट में, जो कि सेकंड लार्जेस्ट ऑनलाइन मार्केट है। और अगर हम बात करें कि 2023 में ये आंकड़े जो हैं पैंसठ करोड़ तक पहुंच जाएंगे, तो इतना ज़्यादा Internet penetration जो है आज की डेट में India में है और उसके बहुत सारे हमें बेनिफिट हुए हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो ऑनलाइन स्कैम्स हैं उसकी तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो आज हम बात करेंगे कुछ उन्हीं स्कैम्स की जो कि होते हैं और जिसके तहत जो बहुत से बुजुर्ग लोग हैं वो आसानी से फंस जाते हैं और Victim बन जाते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे यूज़र्स भी हैं जिनको Internet का इतना आइडिया नहीं होता, वो ही बड़े ही आराम से जो है इन स्कैम्स के Victim बन जाते हैं। तो आइए बात करते हैं सबसे कॉमनली यूज स्कैम्स की और कैसे हम उनसे बच सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं कि मेरा नाम है Vikas Jha और ये चैनल इसलिए बनाया ताकि आपको Internet से रिलेटेड जितनी भी ज़रूरत वाली चीज़ें हैं वो सब मैं आपसे शेयर कर सकूं। तो आइए सीधा चलते हैं अब सबसे पहले स्कैम पे जो होता है Phishing। Phishing में क्या होता है, यानी कि किसी मछली को अपने जाल में फंसाना। तो इसके तहत क्या किया जाता है कि आपको या तो आपके ईमेल पे या आपको एसएमएस या व्हाट्सएप पे आपको एक ऐसा मैसेज भेजा जाता है कि आपके अकाउंट से कुछ पैसे कट गए हैं या आपके अकाउंट में कुछ पैसे डाल दिए गए हैं। तो आपका जो फर्स्ट इंस्टिंक्ट होता है वो क्या होता है, आपका दिमाग कहता है फटाफट अकाउंट पे लॉगिन करके चेक करता हूँ। लेकिन आपको जो यूआरएल दिया गया होता है एसएमएस में वो जो है वो एक फेक वेबसाइट का होता है जो लगभग लगभग आपके बैंकिंग वेबसाइट की तरह दिख रही होती है। फॉर एग्जांपल ऑनलाइन एसबीआई की जो वेबसाइट है थोड़ा सा डिफरेंट होगा और लगभग आपको देखने में कोई भी इतना ज़्यादा आपको फ़र्क पता नहीं चलेगा, आप तुरंत लॉगिन कर लोगे अपना यूज़र नेम पासवर्ड डाल के। और होता क्या है, जब आप सबमिट पे क्लिक करते हो आपको दिखाया जाता है कि पेज नॉट फाउंड और समथिंग, और जो यूज़र नेम पासवर्ड है वो स्कैमर को चला जाता है। तो स्कैमर उसके बाद इसका मिस यूज़ करते हैं आपके अकाउंट में लॉगिन वगैरह करके और जो है अमाउंट से विड्रॉ वगैरह करते हैं और बहुत सी छेड़खानी करते हैं। तो सबसे जो बेस्ट चीज़ है, कभी भी आपको एसएमएस आए कि आपके अकाउंट से पैसे वगैरह डिडक्ट हो गए हैं या आपके अकाउंट में पैसे डाल दिए गए हैं, तो इस दोनों ही केसेस में आप हैं जो भी आपको लिंक दिया गया है उस पर क्लिक कभी मत करें। कभी भी जो बैंक है वो आपको ऐसे एसएमएस नहीं भेजती है जिसमें लिंक दिए गए हों, ठीक है। तो कभी भी एसएमएस देखो, ईमेल देखो, व्हाट्सएप मैसेज देखो जिसमें लिंक है बैंक का, कभी भी उस पर क्लिक मत करो, उसको इमीडिएटली डिलीट कर दो और उस बंदे को भी ब्लॉक कर दो और रिपोर्ट स्पैम कर दो। अब चलते हैं हम लोग सेकंड जो स्कैमिंग होती है वो सबसे ज़्यादा होती है ऑनलाइन शॉपिंग की। तो ये भी जो है लगभग लगभग Phishing की तरह ही है। इसमें क्या होता है, जो आपकी ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट है उसको कॉपी करके आपको जो है लगभग कुछ उसी तरह की वेबसाइट बना दी जाती है और आपको जो बहुत ही चीप प्रोडक्ट जो है वो आपको भेजे जाते हैं एसएमएस या ईमेल वगैरह पे, और उसमें अगेन लिंक दिया होता है। और उसमें ऐसा हो सकता है आपको बोला गया हो कि आपको आईफोन मिल रहा है सिर्फ एक हज़ार रुपये में, तो आप क्या करोगे, इमीडिएटली जो लिंक दिया गया है उस पर क्लिक करोगे और जैसे ही आप क्लिक करोगे आप ऑनलाइन लॉगिन और करोगे। लॉगिन करने के बाद इनफैक्ट आप जो है ऑनलाइन पेमेंट वगैरह कर सकते हो, उस प्रोडक्ट को ख़रीद सकते हो अपना पूरा एड्रेस वगैरह देकर। लेकिन होता ये जब आप अपना ऑर्डर प्लेस कर देते हो, वो ऑर्डर कभी भी आप तक नहीं पहुंचता, क्योंकि ये जो वेबसाइट है वो सिर्फ पैसा एक्सट्रैक्ट करने के लिए बनाई गई है। तो कभी भी ऐसे जो मैसेज वगैरह है उस पर कभी भी क्लिक मत करो, उसको भी हमेशा ब्लॉक करो और उसको स्पैम रिपोर्ट करना ना भूले, ताकि जो बल्क में जब स्पैमिंग रिपोर्ट होती है तो ऐसे जो आपके आजकल के जो स्मार्टफोन्स है वो उन मैसेजेस को ब्लॉक कर देते हैं ऑटोमेटिकली। अब जो थर्ड स्कैम की है उसकी बात करते हैं वो है coupon scam. तो coupon scam में क्या होता है, आपको बोला जाता है कि आपको ये कूपन मिल रहा है, इसमें 90% डिस्काउंट है किसी प्रोडक्ट के लिए। तो आप जब उस कूपन पे क्लिक करते हैं तो वो आपको एक्चुअली ले जाता है किसी सर्वे की तरफ। वो बोलता है कि आप इस सर्वे को भरिए और उसके बाद जो है फिर आप जो ये कूपन आपको मिलेगा। अब जब आप उस सर्वे को भरना शुरू करते हो तो आप देखते हो उसमें बहुत सारी आपकी पर्सनल डिटेल ली जाती है, जैसे नाम, आपका घर का पूरा पता, उसके बाद जो है आपके जो बैंकिंग से रिलेटेड या जो है आइडेंटिटी कार्ड से रिलेटेड आपकी जो डिटेल्स ली जाती है। उसके बाद कई बार ऐसा भी होता है आपको बोला जाता है आप अपना आधार कार्ड या पासपोर्ट वगैरह जो है इसमें अपलोड कर दीजिए। तो जब आप ऐसा करते हैं तो आपकी जितनी भी, अब देखिए आपकी जितनी भी सारी प्राइवेट इन्फॉर्मेशन है वो उस स्कैमर तक पहुंच गई है, जो कि बहुत ही बुरी बात है। वो जो है इसका मिसयूज़ बहुत सी जगहों पर कर सकता है। तो इसके बाद हम जो पहुंचते हैं अपने जो नेक्स्ट वाले स्कैम है वो है आइडेंटिटी स्टीलिंग। तो ये वाला जो आइडेंटिटी स्टीलिंग है ये जो होता है आपका डेटा एक्सट्रैक्ट करने के बाद होता है। एक बार जब स्कैमर ने आपका पर्सनल डेटा एक्सट्रैक्ट कर लिया उसके बाद वो जो है आइडेंटिटी स्टीलिंग करते हैं, यानी कि वो जो बंदा है वो सारे वैसे काम करेगा जो कि एक्चुअली आपकी जिसमें आईडी वगैरह यूज़ करेगा, ठीक है। तो हो सकता है वो कुछ ऐसा क्राइम करे या हो सकता है वो ऑनलाइन फ्रॉड करे, लेकिन जब वो ऑनलाइन फ्रॉड करेगा तो वो आपकी ईमेल आईडी देगा, आपका जो है एड्रेस देगा और आपका जो है आईडी कार्ड देगा, और ये सब डिटेल वो ऑलरेडी आपसे एक्सट्रैक्ट कर चुका होता है, या तो जो coupon scam या ऑनलाइन अदर स्कैम वगैरह यूज़ करके। तो कभी भी आपको ऐसी जो इन्फॉर्मेशन आती है तो उन सब पे क्लिक मत करें। जो भी लालच वाली चीज़ें आती हैं या कुछ चीज़ जो ऐसी है जो बहुत ही सस्ती लग रही होती है तो वो कभी भी आपको एसएमएस वगैरह या ईमेल या व्हाट्सएप करके नहीं भेजी जाएगी। और कुछ जो ऑफ़र होते हैं जिसमें नब्बे परसेंट या पंचानवे परसेंट का डिस्काउंट मिल रहे होते हैं तो वो मोस्टली जो है वो फेक होते हैं, सिर्फ स्पैम होते हैं। अब हम लोग मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट जो है स्कैम, उसकी वो है फेक रिक्वेस्ट जो कि फेसबुक वगैरह पे आती है। अगेन जो फेसबुक पे आइडेंटिटी स्टीलिंग से ही कनेक्टेड जो है ये, इसको भी हम बोल सकते हैं। इसमें एक बार जब आपकी इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर ली जाती है तो वो क्या करते हैं, जो नेक्स्ट जो है फेसबुक अकाउंट बना लेते हैं और फेसबुक अकाउंट बना के जितने भी आपके फ्रेंड्स वगैरह हैं उसको ऐड कर लेते हैं और उसके बाद उनसे जो है बोलते हैं कि यार मेरी मदर बहुत बीमार है, मेरे फादर बीमार है, मेरे को पाँच हज़ार रुपये इमीडिएटली ट्रांसफ़र कर दे, मैं तुझे कल वापस कर दूंगा। और अगर आप उसको कॉल करने का ट्राई करते हैं तो वो आपका कॉल डिस्कनेक्ट कर देगा। वो बोलेगा मैं हॉस्पिटल वगैरह में हूँ यार, मेरे को अभी कॉल मत कर, इमीडिएटली मेरी हेल्प कर दे, पाँच से दस हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर दे, मैं कल तेरे को पक्का वापस कर दूंगा। और फिर या तो वो आपको पेटीएम का जो क्यू आर कोड भेजेगा और एक बार आप उस पेटीएम क्यू आर कोड को स्कैन करोगे तो आपके अकाउंट में जितने भी पैसे होंगे वो सारे स्वाइप आउट हो जाएंगे।
ठीक है, तो जो ये स्कैम है ये आजकल बहुत ही पॉपुलर है। इनफैक्ट मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जो इनफैक्ट लास्ट वीक ही इस स्कैम के जाल में फंसे हैं। तो इसको अवॉइड कीजिए। तो जितना भी आपका फेसबुक वगैरह पे जितनी भी आपकी इमेजेस हैं, जो उसके सिक्योरिटी वगैरह जो देख के रखिए, कोई भी आपकी इमेजेस वगैरह हैं उसको पब्लिक मत रखिए। कोशिश कीजिए कि वो सिर्फ सीन बाय फ्रेंड्स हो। और उसके अलावा आजकल फेसबुक में जितनी भी प्रोफाइल पिक्चर वगैरह आप बनाते हो उस पर सिक्योरिटी आप लगा सकते हो, तो वो सब चीज़ें इंश्योर कीजिए आपने लगा रखी हैं। और उसके अलावा कभी भी फेसबुक पे आपके फ्रेंड्स वगैरह या किसी से कोई आपकी इन्फॉर्मेशन मांगता है तो उनको बता के रखिए कि वो कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर ना करें। अब हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट स्कैम पे, जो कि स्कैम है फेक एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी स्कैम। तो आजकल क्या है कि कोविड चल रहा है, बहुत से लोग ले ऑफ हो चुके हैं और वो बहुत ही ज़्यादा जॉब वगैरह ढूंढ रहे हैं। तो क्या हुआ है, बहुत सी जो फेक वेबसाइट है वो बोल रही हैं कि हम आपको जॉब दे देंगे या हमारी जो आपकी एमएनसी में जॉब वगैरह लगा देंगे, लेकिन उसके लिए आप जो है पाँच से दस हज़ार रुपये आपको वन टाइम उनको देना पड़ेगा। तो ये सब जो है वो बिल्कुल स्कैम होता है। कोई भी मल्टीनेशनल कंपनी है वो आपसे इंटरव्यू के लिए पैसे नहीं लेती है। तो ये सब जो स्कैम है इनसे दूर रहें। अगर कोई आपसे पैसे मांगता है, जैसे कि आपको अगर जॉब की कॉल आई है कि आपको इन्फोसिस में जॉब लगवा दी जाएगी लेकिन आपको इंटरव्यू के लिए पाँच हज़ार रुपये देने पड़ेंगे, तो आप कोशिश कीजिए उनको ब्लॉक कर दीजिए। और ये जो है इन्फॉर्मेशन अगर आप कर सकते हैं तो इन्फोसिस के फेसबुक पेज या LinkedIn वगैरह पे उनको टैग करके ये बताएं कि जो ये स्कैम चल रहे हैं, ताकि वो कुछ लीगल एक्शन वगैरह ले सकें। अब मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट आइटम जो कि है OLX स्कैम। तो OLX पे बहुत से प्रोडक्ट ऐसे डाले जाते हैं जो कि आप बेचना चाहते हैं और फिर आपको जो है इमीडिएटली कोई बंदा कॉल करता है, वो बोलता है कि मुझे आपका प्रोडक्ट बहुत पसंद आया आया मैं इसको ख़रीदना चाहता हूँ। आप इमीडिएटली जो है हम एक बार अपने अकाउंट की टेस्टिंग कर लेते हैं, मैं आपको पैसा डालना चाहता हूँ, तो एक काम कीजिए, आप ये क्यूआर कोड है ये स्कैन कीजिए जिसमें बीस हज़ार रुपये हैं, और आप इसको स्कैन करेंगे तो जो भी आपका स्कूटर या बाइक आप बीस हज़ार में बेचना चाहते हैं वो डायरेक्टली आपके अकाउंट में पहुंच जाएंगे। लेकिन एक्चुअली जो है वो होता इसका बिल्कुल ऑपोजिट है। जब आप क्यूआर कोड स्कैन करते हैं तो आपके अकाउंट से सारे पैसे कट के स्पैमर के अकाउंट में पहुंच जाते हैं। ठीक है, तो कभी भी आपको OLX पे ऐसा कॉल वगैरह आ रहा है कि वो प्रोडक्ट ख़रीदना चाहते हैं लेकिन वो बोलता है कि मैं आपको क्यूआर कोड भेजूंगा, आप इसको स्कैन करो और आपको पैसे मिल जाएंगे, तो दोस्तों ऐसा कभी नहीं होता है। तो इन सब लफड़ों में मत पड़ो। अब जो है नेक्स्ट बात करते हैं, वो भी ये जो नेक्स्ट स्कैम है ये बहुत पुराना स्कैम है जो है ATM pin card expiry का। तो आपको बहुत से मेल वगैरह आते होंगे या कॉल वगैरह आती होगी कि आपका जो ATM पिन है वो एक्सपायर हो गया और इमीडिएटली जो आप अपना पूरा KYC इन्फॉर्मेशन दीजिए, जो कि जिसमें बेसिकली नाम, पता, एड्रेस और आपका पिन कोड, OTP वगैरह सब कुछ मांगा जाता है। और इसके बाद जो करते क्या है ये लोग इन्हीं इन्फॉर्मेशन को यूज़ करके आपके अकाउंट से सारा पैसा जो है निकाल लेते हैं। तो कभी भी आपको कॉल आए कि आपका ATM pin expire हो गया है, उसको इमीडिएटली उस कॉल को डिस्कनेक्ट कर दीजिए और उस बंदे को ब्लॉक कर दीजिए और रिपोर्ट कर दीजिए। अब चलते हैं नेक्स्ट स्कैम पे जो कि है paytm से रिलेटेड जो के के वाई सी इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड, अगर इसमें भी आपको कॉल वगैरह आएगी, बोलेंगे कि हम पेटीएम से हैं, हम आपका जो के वाई सी फॉर्म फिल करना चाहते हैं, इसको फिल करने के लिए वो बोलेंगे कि हमें जो है आ, आपके जो है कंप्यूटर का एक्सेस लेना पड़ेगा, रिमोट एक्सेस लेना पड़ेगा। ओके, तो कभी भी कोई भी बंदा जो है जेन्युइन जो लेजिटिमेट कंपनी से होगा वो आपके सिस्टम का रिमोट एक्सेस नहीं मांगेगा। अगर कोई बंदा आप बोलता है कि वो आपके सिस्टम का रिमोट एक्सेस लेना चाहता है टीम व्यूअर यूज़ करके या एनी डेस्क यूज़ करके, तो वो सिर्फ और सिर्फ एक स्पैमर है। ऐसी कोई भी कॉल जो है उसको एंटरटेन ना करे, उसको इमीडिएटली डिस्कनेक्ट करके ब्लॉक कर दें। अब आते हैं जो लास्ट स्कैम जो कि बहुत ही तेज़ी से आजकल बढ़ रहा है, जो कि है online dating scam. तो online dating scams जैसे बहुत से डेटिंग एप्लीकेशंस हैं, तो उसमें क्या किए जाते हैं, आपको बोला जाएगा कि आपसे इनिशियली थोड़ी बहुत फ्रेंडशिप वगैरह की जाती है, उसके बाद आपको बोला जाता है कि मेरे मदर या फादर वगैरह बहुत बीमार है, इमीडिएटली मेरे अकाउंट में कुछ दस से पंद्रह हज़ार बीस हज़ार तक पैसे ट्रांसफ़र कर दो। उसके बाद आप वो पैसे ट्रांसफ़र कर देते हो, ठीक है। तो बेसिकली क्या होता है, वो एक ट्रैप होता है। और इसका जो सेकंड तरीका है वो ये है कि आपसे कुछ फ़ोटोज़ वगैरह मंगवाई जाती है और वो लड़की कुछ अपने खुद के भी फ़ोटो आपको भेजती है और वो आपसे भी कुछ फ़ोटोज़ ऐसे वैसे मंगवाती है। तो उस केस में ये जो जितने भी ये जो फ़ोटोज़ वगैरह हैं जो बाद में आपको ब्लैकमेलिंग करने के लिए यूज़ किए जाएंगे। और अगेन एक चीज़ ध्यान में रखिए, ये जो प्रोफाइल होते हैं बिल्कुल फेक होते हैं, तो जो भी वो आपको डेटा या फ़ोटो वगैरह भेज रहे होते हैं वो सारे वो फ़ोटोज़ वगैरह होते हैं जो कि उन्होंने ऑनलाइन जो शॉपिंग वगैरह या coupon scam वगैरह की हमने बात की थी उसको यूज़ करके उन्होंने वो सारी आइडेंटिटी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की होती है। तो वही सब इन्फॉर्मेशन वो डिफरेंट डिफरेंट स्कैम्स के लिए यूज़ करते हैं। तो होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर इनमें से कोई भी ऐसा स्कैम आपके साथ हुआ है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, मैं कोशिश करूँगा कोई और बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशनल वीडियो आपके लिए ला सकूँ।